Hello everyone, welcome to SFDC Madhukar. My name is Ashish Madhukar. I have total 8 Salesforce certified, 2 years co and I have total 5 plus year experience in a Salesforce development system. तो आज का हमारा जो टॉपिक है वो है orchestration trigger flow. Orchestration trigger flow हम कैसे यूज करेंगे, क्या होता है, उसके बारे में हम जानते हैं। तो चलते हैं हम अपने एजेंडा पे बेसिकली। तो हमारा एजेंडा है आज का what is orchestration trigger flow. Then उसके बाद हम सिनेरियो देखेंगे कि कौन सा सिनेरियो लेके हम इसको यूज करेंगे और उसके बारे में बताऊंगा कि कब आप किस सिनेरियो में ORCHESTRATION TRIGGER FLOW आप यूज कर सकते हैं। उसके बाद हम डेमो करेंगे अपने ऑर्ग में। Okay, then what is orchestration trigger flow? Salesforce flow orchestrator is a new flow functionality that allow admin to string a number of flow and business process together across multiple people rather than rebuilding your existing flow to support the new feature. Flow orchestrator has been built with your existing flow in mind and allow you to use them in any new orchestrations. Okay. Then Salesforce define the flow orchestrator as the tool that allow you to orchestrate multi-user, multi-step, and multi-stage flow. What this means that admin are able to create a string of automation that may need to be assigned to different people for action along the way. Okay. तो Salesforce orchestration trigger flow क्या होता है बेसिकली कि कभी हमें किसी यूजर को और अलग अलग जैसे सेम परफॉर्म ऑब्जेक्ट है और उस ऑब्जेक्ट से रिलेटेड हमें डिफरेंट डिफरेंट यूजर को डिफरेंट डिफरेंट एक्शन परफॉर्म करवाना है और वो स्टेप्स स्किप भी ना हो, उसके केस में हम करें। जैसे कि मैं एक यूजर हूँ, मेरा काम है कि जो भी ट्रांजेक्शन्स होंगे उससे रिलेटेड सारा एक्शन मैं परफॉर्म करूंगा। ठीक है, एक और यूजर है जो वो क्या करेगा, जितने भी ट्रांजेक्शन क्रिएटेड है उसको वो मार्क करेगा कि कंप्लीट हो चुका है या पेंडिंग है, वो चेक कर सकता है और उसको अपडेट कर सकता है। तो ये ऐसे डिफरेंट डिफरेंट यूजर को डिफरेंट डिफरेंट उसको वर्क गाइड बेसिकली बेसिकली एक वर्क गाइड हो कि जिसपे यूजर को ऑटोमेटिक वो असाइन टास्क दिखाई दे, उसको वर्क गाइड दिखाई दे और वहां से वो कंप्लीट कर सके।
ठीक है, तो हम आज सिनारियो भी करेंगे। तो हमारा एक सिनारियो है, when the employee is created the assigned cashier should be perform cashier work using the orchestration work guide. Only cashier will be open bank accounts and transaction also will be create. तो क्या होगा, जब भी एम्प्लॉय रिकॉर्ड हम क्रिएट करेंगे तो क्या होगा कि एक ब-, जो कैशियर के पास है उसके पास जाएगा हमारा यूजर गाइड और उसको क्या करेगा, वो असाइन हो जाएगा। तो जो कैशियर है सिर्फ वही क्या करेगा, बैंक अकाउंट ओपन कर सकता है, उसमें अमाउंट डालेगा, फिर ट्रांजेक्शन भी क्रिएट हो जाएँगे, वो सारे एक्शन कैशियर परफॉर्म करेगा। ठीक है, तो कैसे कैशियर परफॉर्म करेगा ये सारे हम देखते हैं अपने, अ, इसी में ऑर्केस्ट्रेशन में। तो कैसे करेंगे उसको हम अब लाइव करके डेमो में चेक करते हैं। ठीक है, तो आप कैसे कहाँ पे जाओगे, कैसे आपको मिलेगा, उसके बारे में भी हम बात करेंगे। तो हमारा जो सोल्यूशन अप्रोच है, देखिए ये हमारा एक एम्प्लॉय है। ओके, तो इस एम्प्लॉय को हमारा रिकॉर्ड क्रिएट होगा और वो किससे लिंक होगा, हमारा बैंक से। ठीक है, और जब बैंक से है हमारा, देखिए मल्टीपल ट्रांजेक्शन हो सकता है, वन टू थ्री। तो एक एम्प्लॉय का एक ही बैंक अकाउंट हो सकता है, अगर वो अलग अलग में बैंक अकाउंट ओपन करवाना चाहता है तो अलग बैंक अकाउंट भी ओपन करवा सकता है, तो एम्प्लॉय के ऊपर। ठीक है, तो अब हम क्या करते हैं, चलते हैं salesforce में और उसको रेप्लिकेट करते हैं अपने यूजर में। ओके, तो यहाँ पे आपको कहाँ पे मिलेगा बेसिकली, तो जो हमें एम्प्लॉय है, बैंक है और ट्रांजैक्शन, ये तीन ऑब्जेक्ट हमें क्रिएट करने हैं। ठीक है, हम इसमें ज्यादा फील्ड क्रिएट नहीं करेंगे, हम एक ही फील्ड, एक ही ऑब्जेक्ट बनाएँगे और उसमें जाएँगे। इसमें देखते हैं क्या एम्प्लॉय नाम से कोई ऑलरेडी फील्ड है, ऑब्जेक्ट है, सॉरी नहीं। तो हम यहाँ से एक कस्टम ऑब्जेक्ट बनाते हैं एम्प्लॉय के नाम से। ओके, तो हमने यहाँ दे दिया एम्प्लॉय। ओके, ये मेरा एम्प्लॉय नाम का एक ऑब्जेक्ट हो गया। तो इसमें कोई मैं फील्ड नहीं क्रिएट कर रहा हूँ एक्स्ट्रा फील्ड, सिर्फ एम्प्लॉय का नाम आएगा जो भी salesforce का ऑटोमेटिक आता है फील्ड, और फील्ड हम क्रिएट नहीं कर रहे हैं, आगे हम और क्रिएट करेंगे। ठीक है, तो ये नेम वाला ले रहे हैं बस। एम्प्लॉय के बाद हमारा अगला होगा बैंक। तो बैंक में भी सिर्फ हम बैंक का नाम दे देते हैं। ओके, बैंक नेम, ओके, या हाँ बैंक कर देते हैं सिर्फ। ओके, बैंक अकाउंट। ओके, तो ये हमारा बैंक अकाउंट हो गया। ठीक है, सेम ऐसे ही इसमें भी हम आ, कोई फील्ड अलग से क्रिएट नहीं कर रहे हैं। अब क्या करेंगे, हम ट्रांजैक्शन के लिए एक ऑब्जेक्ट बनाएँगे जिसमें ये हमारा आ, इसमें हम एक और फील्ड बनाएँगे जो मेरा लुकअप फील्ड होगा, किससे, एम्प्लॉय से। ठीक है, तो यहाँ से हम एक लुकअप फील्ड बना देते हैं एम्प्लॉय से। ठीक है, तो किसका यह होगा वो उसको भी तो मालूम होना चाहिए। ठीक है, कि बैंक अकाउंट किसका है।
तो यहाँ पे हमने एम्प्लॉय नाम दे दिया, देन नेक्स्ट, नेक्स्ट और देन सेव। ओके, तो ये मेरा बैंक अकाउंट से लुकअप हो गया, किसमें, आपका एम्प्लॉय से। ओके, देन अगला ऑब्जेक्ट बनाना है ट्रांजेक्शन्स। ठीक है, ट्रांजेक्शन्स जो होगा आपका, ट्रांजेक्शन में हम दो चीजें बनाएँगे, दो फील्ड एक्स्ट्रा और क्या तीन फील्ड बनाएँगे। एक तो बैंक अकाउंट से लुकअप होगा, ठीक है, एक अमाउंट, एक, एक ट्रांजेक्शन डेट। ठीक है, तो एक तो हमारा पहले ट्रांजेक्शन का नेम, तो ट्रांजेक्शन का नेम आप चाहो तो दे सकते हो कुछ भी, नहीं तो मैं इसको क्या करता हूँ, ट्रांजेक्शन का नाम जो है उसको ऑटोमेटिक कर दे रहा हूँ यहाँ पे। ठीक है, मतलब ऑटो नंबर। तो मेरा जो होगा ये होगा टी आर हाइफन, इसमें मेरा ये हो जाए स्टार्ट विथ वन। तो जो होगा हमारा ये ट्रांजेक्शन का आईडी एक तरह से आईडी की तरह काम करेगा, ठीक है, जो टी आर है। तो ये मेरा ऑटो नंबर कर दिया। ठीक है, अब हम क्या करते हैं, एक और फील्ड बनाते हैं इसमें लुकअप, किससे होगा हमारा ये, बैंक से। ओके, तो बैंक से लुकअप कर देते हैं हम यहाँ पे बैंक अकाउंट। ठीक है, तो ये हमारा बैंक अकाउंट से लुकअप बन गया। अब क्या करना है आपको, लुकअप बनाने के बाद इसमें दो फील्ड और बनाने हैं हमें, वो भी हम बना लेते हैं यहाँ पे। ठीक है, ये हमारा बन गया। इसमें एक और फील्ड बनाने हैं हमें अमाउंट के नाम से। तो अमाउंट में हमने क्या कर दिया, यहाँ पे करेंसी टाइप का एक फील्ड ले लेते हैं, इसको हम बना देते हैं अमाउंट। ठीक है, ये मेरा अमाउंट हो गया। ओके, देन अमाउंट के बाद हमें बनाना है ट्रांजैक्शन डेट। ओके, तो ये मेरा अमाउंट फील्ड बन चुका है। नेक्स्ट देन से अब हमारा क्या है अगला फील्ड ट्रांजैक्शन डेट। ठीक है, हम टाइम नहीं ले रहे, सिर्फ डेट टाइप का ले रहे हैं, तो जिसमें डेट डालेंगे सिर्फ। तो ये मेरा ट्रांजैक्शन डेट। ओके, तो यहाँ मैं लिख देता हूँ ट्रांजैक्शंस डेट। ओके, ये मेरा नेक्स्ट।
अब इसको नेक्स्ट करने के करते हैं हम और आते हैं अपने अब Flow में। तो Flow को भी हमें बनाने से पहले एक तो स्क्रीन Flow बनानी है हमें, जो कैशियर यूआई के लिए परफॉर्म करेगा। तो उसको बनाने से पहले एक यहाँ पे हम एप्लीकेशन बना लेते हैं, ठीक है, जिसमें हमारा इस एप्लीकेशन में सारे हमारे टैब होंगे बस। तो ये हमारा एक बैंक अकाउंट का ही टैब बन जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे हम लाइटनिंग ऐप क्रिएट करते हैं, इसका नाम देते हैं बैंक, ठीक है। देन उसके बाद next standard same utility item no. देखिए यहाँ पे हमें क्या क्या क्रिएट करना है कि एम्प्लॉय, तो हमारे यहाँ पे एम्प्लॉय वगैरह नहीं आ रहा, क्यों? <clears throat> क्योंकि हमने टैब नहीं बनाया है, ठीक है। हम इसको कैंसिल करते हैं। तो फटाक से हम क्या करते हैं, टैब बना लेते हैं। ओके, टैब्स, तो एक एम्प्लॉय का टैब्स बना लेते हैं यहाँ पे हम। ओके, तो यहाँ पे आपको ऑब्जेक्ट का नाम सेलेक्ट करना है, एम्प्लॉय मेरा, और यहाँ पे कुछ भी आप स्टाइल आइकन दे सकते हो एम्प्लॉय के लिए भी। तो मेरे पास कुछ ऐसा है इसमें, ओके, तो इसमें कोई एम्प्लॉय सा <clears throat> मुझे नहीं दिख रहा है, तो मैं क्या करता हूँ, बोट करके ऐसे लगा देता हूँ, इसी का कोई भी एक ले लेता हूँ। ओके, तो आप कुछ भी लगा सकते हो उसमें, या फिर आपको अपना दिखाना है तो उसमें अच्छे से आप कोई आइकन, कस्टम आइकन अपलोड करके वो भी लगा सकते हो। ओके, तो ये मेरा <clears throat> इसका बन गया एक एम्प्लॉय का, एक हम उसका भी बना लेते हैं, बैंक अकाउंट का भी। ओके, हम इसका एक बैंक अकाउंट का बना लेते हैं। ओके, तो बैंक अकाउंट का आई थिंक इसमें उससे रिलेटेड तो है कुछ, bell, bottle, car, nothing, B, bridge, box, top, customer, alarm, boat, building, car, ship, other things इसमें। ओके, ये है ना बैंक से, ठीक है। तो ये बैंक वाला हम बैंक अकाउंट के लिए बैंक का वो लोगो लगा दिया। अब अच्छे चलते हैं हम अगला ऑब्जेक्ट ट्रांजैक्शन का अगर बनाना चाहे तो बना सकते हो, अदरवाइज वो रिलेटेड में आपके आएगा ही, ठीक है। चलो, ये सेव कर लेते हैं इसको हम। तो हमने दो अपना ये, बना लिया है तो टैब। ओके ठीक है, तो और टैब नहीं बनाते, अब चलते हैं डायरेक्टली एप्लीकेशन पे, एप्लीकेशन बना देते हैं फटाक से। ठीक है, ये app manager, lightning app, then यहाँ पे आप दे दो बैंक ऐप। ओके, तो यहाँ पे हमें यूटिलिटी कुछ नहीं रखना है, सिर्फ आपको हमें यहाँ पे रखना है एम्प्लॉय। ओके, एम्प्लॉय, और हमारा क्या था, बैंक अकाउंट, बैंक अकाउंट ये भी रख लेते हैं। ओके, देन सेव। और किसको दिखाई देना चाहिए यहाँ पे, तो आप यहाँ पे सिस्टम Admin कर देते हैं, या आपको किसी और को सबको दिखाना है बाय डिफॉल्ट, तो यहाँ पे आप सभी को सेलेक्ट करके, मतलब जिसको भी और दिखाना है सब यहाँ पे सेलेक्ट करके एक एक करके सबको डाल सकते हो। ठीक है, तो मैं सेव एंड फिनिश करता हूँ इसको और चेक करता हूँ कि हमारा एप्लीकेशन यहाँ पे दिख रहा है कि नहीं। ओके, तो ये मेरा एप्लीकेशन क्रिएट हो गया। अब आते हैं हम अपने ऐप लॉन्चर पे, यहाँ पे टाइप करते हैं बैंक, तो देखिए बैंक ऐप आने लगा। ओके, अब बैंक ऐप पे, अब बैंक ऐप पे मेरा दो ऑब्जेक्ट होना चाहिए। देखिए एक मेरा एम्प्लॉय है, एक मेरा बैंक अकाउंट है। ठीक है, तो अभी कोई रिकॉर्ड नहीं है। ओके, तो जब हम क्रिएट करेंगे उससे पहले हमें जो परफॉर्म करना है वो करते हैं। ओके, तो अब हमारा काम आता है ऑर्केस्ट्रेशंस में काम। ठीक है, तो यहाँ पे हम Flow करते हैं। तो <clears throat> Flow या तो आप स्क्रीन Flow जो है उसके लिए आप पहले बना सकते हो, या आप बाद में बनाना का चाहते हो बना, बना सकते हो। तो हम पहले, अ, बना लेते हैं अपना स्क्रीन Flow, उसके बाद हम ऑर्केस्ट्रेशन का बनाएंगे ताकि आपको समझ में आए। ठीक है, तो यहाँ पे मैं स्क्रीन Flow एक, अ, अपना बना रहा हूँ। इस स्क्रीन Flow पे मैं क्या करना होगा, इसका नाम देता हूँ मैं बैंक और या ट्रांजैक्शन। ओके, ट्रांजैक्शन स्क्रीन। ठीक है, अब यहाँ पे मैं दो, अ, डालता हूँ, एक तो करेंसी जो मुझे यहाँ पे क्या रखना है, अमाउंट। ठीक है, दूसरा डेट टाइप का जो मुझे देना है यहाँ पे ट्रांजैक्शन डेट।
सॉरी, तो ये मेरा अमाउंट हो गया transaction date. Okay, then save. अब जब भी मेरा ये रिकॉर्ड इसमें आएगा तो मुझे क्या होगा, इस रिकॉर्ड में मैं पास करूँगा किसका मुझे चाहिए, यहाँ पे ट्रांजेक्शन है तो मुझे बैंक अकाउंट का रिकॉर्ड चाहिए, तो मैं यहाँ पे एक वेरिएबल बना लेता हूँ। ओके, यहाँ पे मैं देता हूँ बैंक, बैंक अकाउंट आईडी करके, ठीक है। अब इसको क्या करो, यहाँ पे टेक्स्ट कर दो और इसको इनपुट एंड आउट सेट कर दो, क्योंकि जब आप ट्रांजेक्शन क्रिएट करोगे तो इसमें आपको बैंक अकाउंट को लिंक भी तो करना पड़ेगा, राइट। अब यहाँ पे ट्रांजेक्शन हम क्रिएट करेंगे, तो यहाँ पे हम देते हैं क्रिएट रिकॉर्ड। ओके, तो यहाँ आप देते हैं हम transaction creation. Okay, okay, this is transaction creation. अब यहाँ पे हमें सेलेक्ट करना है ऑब्जेक्ट, तो हमें कौन सा ऑब्जेक्ट था, ट्रांजेक्शन। ओके, ये मेरा ट्रांजेक्शन। ट्रांजेक्शन पे आपको क्या यूज करना है, एक तो पहला आपका इसमें, अ, इसकी जो बैंक अकाउंट की आईडी है वो आएगा आपको, तो बैंक अकाउंट की आईडी कहाँ पे आएगी आपको, इस वेरिएबल में आएगी जो यहाँ पे हमने वेरिएबल बनाया है, ठीक है। Then अमाउंट, यहाँ पे अमाउंट किसमें आएगा, ये आपका स्क्रीन से आएगा। तो ये स्क्रीन कहाँ पे है आपका, ये देखिए स्क्रीन पे ये आपका अमाउंट। ओके, देन अगला क्या है आपका, डेट, ट्रांजैक्शन डेट। तो यहाँ पे आपका अगला आएगा ट्रांजैक्शन डेट। ओके, हो गया। ये तीन फील्ड में चाहिए था बस, ये सेव। अब इसको करते हैं सेव, हम इसको सेव करते हैं ट्रांजैक्शन स्क्रीन Flow, क्योंकि आप जो नाम देगा ना वही नाम आपको वहाँ पे ऑर्केस्ट्रेशन पे शो करेगा, ठीक है। तो आप मत बोलिए, ये ध्यान रखिएगा जब भी इसको क्रिएट करोगे तो आपको यहाँ पे एक्टिवेट करना होगा, एक्टिवेट नहीं करोगे तो नहीं होगा, ठीक है। तो एक तो हमारा ये काम हो गया। अब यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, एक, अ, अब Flow बनाते हैं अपना ऑर्केस्ट्रेशन का, ठीक है। उसमें और भी चेंज करना है तो आप अपने कंडीशन बेसिस पे चेंज करते रहेंगे हम लोग, ठीक है। पहले इतना करते हैं। देखिए इसमें कौन सा आप हमारा, हमने इसमें सारे देख लिया है, प्लेटफॉर्म भी देख लिया, ऑटो लॉन्च शेड्यूल, ये मेरा है रिकॉर्ड ट्रिगर ऑर्केस्ट्रेशन, ठीक है। और रिकॉर्ड ट्रिगर आपको ऑर्केस्ट्रेशन ही देखना है।
ये आपको क्रिएट करना है, क्लिक न्यू। ठीक है, न्यू क्लिक करने के बाद ये आपका ऑब्जेक्ट पूछता है किस रिकॉर्ड पे क्रिएट होने पे आपको वो एक्शन परफॉर्म करना है। ठीक है, तो आपको एक्शन जो परफॉर्म करना है वो किसके परफॉर्म करना है, बेसिकली अकाउंट पे करना है, बैंक पे करना है, या फिर एम्प्लॉय पे करना है। तो हमें किस पे करना है, बेसिकली बैंक रिकॉर्ड। ठीक है, तो हम यहाँ पे क्या करते हैं, बैंक। ओके, जब भी बैंक का रिकॉर्ड क्रिएट होगा तो हमारा उस यूजर के लिए जो कैशियर होगा, ठीक है, आप उसको कर सकते हो, उसका करेगा, उसको ट्रांजेक्शन के लिए जाएगा वो, वहाँ पे वो अमाउंट सारा उसमें फिल करेगा। या आप ऐसे कर सकते हो कि जो अमाउंट है वो उस पर वहाँ पे फिल करेगा, तब जो भी आ, आपका ये है बेसिकली क्रिएट होगा आपका। ठीक है, आ, आप अपना बैंक अकाउंट क्रिएट कर सकते हो। बैंक अकाउंट या तो आप ऑटोमेटिकली क्रिएट कर सकते हो या फिर आप जो कैशियर है उससे क्रिएट करवा सकते हो। ठीक है, तो क्या करना है आपको, आ, तो मैं बैंक अकाउंट पे करते हैं, फिर उसके बाद हम आपको चाहो तो स्विच भी कर सकते हैं। तो मैं बैंक अकाउंट पे भी रखता हूँ। ठीक है, यहाँ पे बैंक अकाउंट पे रखने के बाद अब एक रिकॉर्ड क्रिएटेड और अपडेटेड या क्रिएटेड और अपडेटेड, तो हमें सिर्फ यही रखना है। और आपको कोई कंडीशन भी यहाँ पे लगाने है तो कंडीशन भी लगा सकते हो। तो हमारे पास अभी कोई कंडीशन नहीं है तो हम इस पे कुछ नहीं करते। ठीक है, अब हमारा मेन आता है यहाँ पे, तो इसमें आता है एक स्टेज और एक डिसीजन। अगर आपके पास कोई डिसीजन है तो डिसीजन लगा सकते हो, सेम डिसीजन जैसा हम उसमें लगाते थे अभी तक वैसे ही लगाना है। अदरवाइज कोई डिसीजन नहीं है तो आप डायरेक्टली हम उससे स्टार्ट कर सकते हैं अपना स्टेज से। ठीक है, तो मैं स्टेज से यहाँ स्टार्ट करता हूँ। पहला स्टेज क्या होगा, ठीक है, तो मैं पहला स्टेज यहाँ पे देता हूँ, जो यूजर है वो परफॉर्म करेगा यहाँ पे ट्रांजेक्शन का, ठीक है, तो यहाँ पे मैं देता हूँ ट्रांजेक्शन फिलअप। ओके, ये दे दिया। अब देखिए यहाँ पे कुछ डिस्क्रिप्शन देना, आपको डिस्क्रिप्शन दे सकते हो। यहाँ पे आपके पास ऑप्शन आता है select when to complete this stage. तो यहाँ पे आपके पास तीन ऑप्शन है, when all steps have been mark completed the stage is mark completed, या when specified requirement are met the stage is mark completed, when specified evaluate flow return true the stage is mark completed. तो कोई आपने आपने Flow इसमें कॉल किया है, उससे कोई रिटर्न जब ट्रू आए तब ये कंप्लीट करना है। तो हमें क्या करना है कि ये जब पूरे स्टेज ही मार्क हो कंप्लीट हो तभी ये उसको एज अ कंप्लीट मार्क करे। ठीक है, ये मेरा हो गया ट्रांजेक्शन फिलअप। या आप इसको नाम और कुछ दे सकते हो, तो मैं यहाँ पे, ठीक है, तो यहाँ पे ट्रांजेक्शन फिलअप की जगह पे मैं देता हूँ something bank account opening something, okay, ये मेरा बैंक अकाउंट ओपनिंग कर, ठीक है। अब मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे अपना स्टेप्स ऐड करूँगा, ऐड स्टेप। अब इसमें आपके पास तीन स्टेप्स होते हैं, ठीक है। एक होता है कि बैक ग्राउंड स्टेप, मतलब बैकग्राउंड स्टेप मतलब कि आप चाहते हो कि यूजर कुछ भी ना दिखाई दे, वो बैकग्राउंड में ऑटोमेटिक चल जाए और वो परफॉर्म कर जाए, ठीक है। दूसरा होता है आपके पास इंटरेक्टिव स्टेप। इंटरेक्टिव स्टेप में क्या होता है, add a step that a person complete, मतलब आप चाहते हो कि ये स्टेप इसलिए ऐड करो जब जो कोई यूजर है पर्सन वो उसको परफॉर्म करे, ठीक है। थर्ड ऑप्शन है आपका म्यूलसॉफ्ट। तो म्यूलसॉफ्ट के लिए सिंपल सी बात है, add a step that call the MuleSoft. तब अगर कोई म्यूलसॉफ्ट यूज कर रहा है, आप वहाँ से एक्शन परफॉर्म कर रहे हो तो आप वो यूज कर सकते हो। तो हम मोस्टली अभी दो के लिए बात करते हैं। तो पहले हम यहाँ पे इंटरेक्टिव स्टेप करते हैं क्योंकि हमें उस कैशियर से एक्शन परफॉर्म करवाना है, ठीक है। तो यहाँ पे हम स्टेप्स का नाम दे देते हैं एक अपना कि ट्रांजेक्शन, ओके, फिलअप, ठीक है। अब मेरा इसमें आप कुछ आपको देना है दे सकते हो, अदरवाइज यहाँ पे देखिए when the stage start the step start, मतलब जब ये हमारा स्टेज स्टार्ट हो तो ये स्टेप स्टार्ट हो जाना चाहिए, या फिर when another step is mark completed then the this step start, ठीक है। When the specified requirement are complete complete made then step start, when specified evaluation is true then smart. तो हम पहला वाला करते हैं कि when the stage start then start this step, first वाला, ठीक है। देन यहाँ पे देखिए अब आपके पास एक्शन आ रहा है ना, एक्शन, इसमें आपको वो सारे आपके स्क्रीन Flow जो एक्टिवेट होंगे वो दिखाई देंगे, ठीक है। देखिए मैं यहाँ पे क्लिक करूँगा तो देखिए मेरे पास जितने भी मेरे Flow थे आउट ऑफ सब ये सारे दिखाई दे रहे हैं, ठीक है। तो जो मैंने Flow क्रिएट किया था स्क्रीन Flow, मैं उसका देख लेता हूँ। वो मेरे स्क्रीन Flow का क्या नाम था, ट्रांजेक्शन स्क्रीन Flow, ठीक है। तो मैं यहाँ पे टाइप करता हूँ ट्रांजेक्शन स्क्रीन Flow ए, ठीक है। ये मैंने Flow, अब देखिए यहाँ पे मेरा आ गया बैंक अकाउंट आईडी, जो मैंने यहाँ पे वेरिएबल बनाया था, ए वाली वेरिएबल ए, ठीक है, ए वेरिएबल का नाम। तो ए वेरिएबल देखिए यहाँ पे आपको आ, किसकी आईडी पास करनी है, आपको बैंक अकाउंट की आईडी। तो बैंक अकाउंट की आईडी आपको कहाँ से मिलेगा, जो ये रिकॉर्ड किस पे चल रहा है हमारा, बैंक पे, जब बैंक अकाउंट क्रिएट होगा। तो यहाँ पे आपको जो ग्लोबल वेरिएबल होता है रिकॉर्ड, उससे आपको मिल जाएगी बैंक अकाउंट की आईडी, ठीक है। ये आपका हो गया ID. Then user assign user, यहाँ पे assignee type user, user resource, group, group resource, queue, queue resource. तो आपको तो यूजर, ग्रुप और क्यू तो पता ही है। तो यूजर रिसोर्स, ग्रुप रिसोर्स और ग्रुप क्यू, क्यू रिसोर्स क्या होता है, जैसे हमने वेरिएबल बनाया था तो उस वेरिएबल में अगर मल्टीपल यूजर आपने दिया है, वहां पे मल्टीपल यूजर है, मल्टीपल ग्रुप्स है या मल्टीपल क्यू अपने उस रिसोर्स में आपने है, तो वो रिसोर्स का ऑप्शन आएगा, वहां पे वो रिसोर्स ऐड कर सकते हो। जैसे यहाँ पे यूजर करोगे तो यहाँ पे आपके पास कोई वेरिएबल्स आएंगे यहाँ पे स्टोर करने। तो हम क्या करते हैं, हमें यूजर लेके चलना है अभी के लिए। तो मेरे जैसे डेवलपर अकाउंट होता है, ठीक है, तो डेवलपर अकाउंट में कितने यूजर होते हैं, बस दो, दो ही लाइसेंस होता है, ठीक है। तो एक तो जो Admin है वो है, दूसरा मेरा मैंने अकाउंट क्रिएट किया था, एक किया था account user SFDC Madhukar, तो मैं इसको सिलेक्ट कर लेता हूँ एज ए कैशियर मान के कि ये मेरा एक्शन परफॉर्म करेगा, ठीक है। Then when select where complete this section, तो यहाँ पे आपको क्या करना होता है कि कहाँ पे होगा, तो मतलब जो मेरा बैंक है उस पे होगा रिकॉर्ड, ठीक है। तो उसकी हमने आईडी दे दी, अगर जिसकी आप आईडी दोगे वहीं पे एक्शन शो करेगा, अदरवाइज शो नहीं करेगा, ठीक है। तो हमने यहाँ पे आईडी दे दी। Then select when to complete this, तो यहाँ पे when the assigned user has completed the screen flow the step is mark completed, ठीक है। अदरवाइज यहाँ पे और भी ऑप्शन है, when specified requirement, फिर वही आपको जो कंडीशन लगाना लगा सकते हो। तो हम देते हैं जब यहाँ पे जो असाइन यूजर हो वो एक्शन परफॉर्म करेगा तो मेरा ये, ये स्टेप कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। तो ये मेरा यहाँ पे एक्शन परफॉर्म हो गया, ओके। तो मेरा पहला इस हो गया, ठीक है, पहला स्टेप। तो इसको हम इतना करते हैं और उसको सेव करते हैं, ठीक है। बैंक अकाउंट ओपनिंग Flow, ठीक है, इसको सेव कर लेते हैं, ओके। हमने यहाँ पे सेव कर दिया, अब इसको करते हैं एक्टिवेट, ठीक है। एक्टिवेट करने के बाद अब हमारा क्या काम है, यहाँ पे चलते हैं अपने इस पे, यहाँ पे हमें पहले एक एम्प्लॉय बना लेते हैं यहाँ पे कोई भी नाम से, ठीक है। हमने यहाँ पे दे दिया राम, ठीक है, ये मेरा एम्प्लॉय है। अब हमारा ये एम्प्लॉय बना हुआ है, ठीक है। इसमें कोई बैंक है, देखिए यहाँ पे जीरो। तो हम क्या करते हैं, एक बैंक क्रिएट करते हैं उस राम के लिए। अब जैसे ही मेरा वो बैंक क्रिएट होगा उस पर रिकॉर्ड दिखाई देना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पे बट हमें कहाँ पे दिखाना है, बैंक पे दिखाना है। तो कैसे दिखाओगा हम वही बताते हैं, ठीक है। तो बैंक अकाउंट नेम आपको जो भी देना है यहाँ पे दे सकते हो। मैं बैंक अकाउंट का नाम दे दिया एक्सिस करके।
ठीक है। देन एम्प्लॉय को यहाँ पे टैग कर दिया, देन सेव। तो अभी देखिए आपका वो यूजर गाइडेंस नहीं आ रहा है, ठीक है। तो आप यूजर गाइडेंस यहाँ पे साइड में लगा सकते हो, आप टॉप पे भी दे सकते हो। अब कैसे जो वो लगाओगे वो देखते हैं। आपको यहाँ पे क्या करना है, एडिट, और यहाँ पे एडिट पेज। एडिट पेज पे क्लिक करने के बाद ही आपको यहाँ पे ऑप्शन वो लगा सकते हो कि कहाँ आपको लगाना है या आपके ऊपर, ठीक है। तो या तो आप यहाँ पे टॉप पे देना है टॉप पे दे सकते हो, साइड में देना है साइड में दे सकते हो। तो मैं यहाँ पे साइड में रखता हूँ। तो जो कंपोनेंट है वो स्टैंडर्ड कंपोनेंट है, वो आपको यूज करना होता है, ठीक है। तो मैं इस कंपोनेंट का यहाँ पे क्या नाम है, orchestration flow orchestration work guide, ये आपको यहाँ पे यूज करना है, ठीक है। ये आपका ऑर्केस्ट्रेशन वर्क गाइड, इसको आप सेव कर दो, देन एक्टिवेट। मैं असाइन ऑर्ग डिफॉल्ट कर देता हूँ, then desktop and no phone दोनों के लिए, और देन सेव। ओके, देन अब मैं इसको करता हूँ सेव एंड बैक। तो अभी देखिए मेरे पास क्या आ रहा है, यहाँ पे मेरा यूजर जो है, ये देखिए कौन सा यूजर है, आशीष। तो मैंने इसको कैसे असाइन नहीं किया था। तो देखिए यहाँ पे क्या आ रहा है, वर्क गाइड में you have no assigned work item for this record. अभी मेरे पास कोई और नहीं है। और यहाँ ट्रांजेक्शन, इसमें देखिए ट्रांजेक्शन भी कोई क्रिएट नहीं हुआ है अभी। और जब वो यूजर से हम चलते हैं उस यूजर से लॉगिन करते हैं, SFDC Madhukar, ये मेरा यूजर है। अब इससे हम लॉगिन करते हैं और फिर आते हैं इसी रिकॉर्ड पे कि वो रिकॉर्ड पहले तो है कि इसको रिकॉर्ड दिखना चाहिए। तो देखिए यहाँ पे शेयरिंग भी हो जाता है, जिस रिकॉर्ड के लिए वहां पे आप असाइन करते हो अकाउंट उसको, वो उसको रिकॉर्ड शेयर भी हो जाता है उस यूजर को। तो इस यूजर को पहले चेक करते हैं, इस यूजर को वो रिकॉर्ड दिख रहा है कि नहीं दिख रहा है। दिख रहा है तो फिर वो जो आपका, अ, वर्क गाइड है वो आ रहा है कि नहीं आ रहा है, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे ये मेरा ऐप है और मैं आता हूँ बैंक पे। तो बैंक पे कोई रिकॉर्ड दिख रहा है, अब इसको करो यहाँ पे ऑल, देखिए यहाँ पे एक्सिस करके ये आ रहा है। अब इसको ओपन करते हैं, अब इसमें चेक कीजिए तो देखिए इस यूजर को हमने अकाउंट किया था, यहाँ पे देखिए आ रहा है work guide, work account opening flow, work account opening, a transaction fill up जो हमने वहां पे स्टेज दिया। अब यहाँ पे क्या करना है, आपको अमाउंट देना था, जो भी आपको अमाउंट देना है अमाउंट दे दो। देन ट्रांजेक्शन डेट, मैंने ट्रांजेक्शन आज आज का डाल दिया, ठीक है। अब जैसे ही आप Flow इसको क्रिएट करोगे आपका स्टेज कंप्लीट हो जाएगा, मतलब एक कैसे ना अपना काम कर दिया। तो यहाँ पे देखिए मेरा हो गया। तो देखिए आप क्या आ रहा है यहाँ पे, you have no assigned work item for this record. और आगे अगर आपको कोई और स्टेज होता तो उसके लिए भी वो करता, ठीक है। अब यहाँ पे क्लिक करते हैं, ट्रांजेक्शन क्रिएट हो गया। तो देखिए यहाँ पे ट्रांजेक्शन क्रिएट हो गया।
यहाँ पे ट्रांजैक्शन नंबर आ गया, बैंक अकाउंट लिंक हो गया, अमाउंट और ट्रांजैक्शन डेट, ठीक है। तो ये मेरा उस यूजर के लिए हो गया। अब इसी में कुछ और आपको एक्शन परफॉर्म करना है तो वो भी परफॉर्म कर सकते हो, ठीक है। तो मैं इसको लॉग आउट करता हूँ अब इस यूजर को, और दोबारा लॉगिन करता हूँ अपने यूजर पे। ओके, तो ये मेरा लॉग इन, कोई नहीं, मैं लॉगिन दोबारा कर देता हूँ यहाँ से आके इसको। तो कभी कभी नोटिफिकेशन नहीं आता है तो क्या होता है, वो लॉगिन नहीं हो पाता जल्दी। तो मेरा लॉगिन हो गया। अब हमें क्या करना है, उसमें आपको कुछ और ऐड करना है तो ऐड कर सकते हो। हमने अभी एक स्टेज बनाया था, ठीक है, यहाँ पे, यहाँ पे हमने एक स्टेज बनाया था। अब यहाँ पे आप चाहते हो कोई ईमेल नोटिफिकेशन सेंड करे, तो ईमेल नोटिफिकेशन के लिए भी आपको एक ईमेल फील्ड चाहिए कि जैसे वो एम्प्लॉय है, उस एम्प्लॉय के अंदर आपको फील्ड, अगर वहाँ पे हम कुछ फील्ड बना दें, ठीक है, जैसे मेरा है यहाँ पे बैंक, सॉरी ये दूसरा आ गया, हाँ, तो ये मेरा जो यहाँ पे बैंक है, यहाँ पे आते हैं बैंक है। अब उस एम्प्लॉय का ईमेल आईडी ऐड कर दो तो क्या होगा, जो उस एम्प्लॉय का कुछ ट्रांजेक्शन जैसे ही हो उसको ईमेल नोटिफिकेशन भी चला जाए, ठीक है। तो हम यहाँ पे क्या करते हैं, इस ऑब्जेक्ट में एक फील्ड बना देते हैं ईमेल के नाम से, जो रिकॉर्ड है, ठीक है। तो यहाँ पे हम आते हैं, एक ईमेल नाम से फील्ड बना देते हैं और ईमेल नोटिफिकेशन भी सेंड कर सकते हैं, ठीक है। तो हम डायरेक्टली Flow में ही जो ईमेल ईमेल यूज करते हैं डायरेक्टली वही यूज कर लेंगे, ठीक है। ईमेल टेम्पलेट हम नहीं बनाएंगे ताकि हम जल्दी से कर सकें, ठीक है। तो ऐसे आप अपने रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग आपको जो भी यूजर गाइडेंस यहाँ पे यूजर गाइड वर्क बनाना है आप इससे बना सकते हो, ठीक है। तो आप देखेंगे मेरे यहाँ पे इस पास अब ईमेल फील्ड भी आने लगा होगा, ठीक है। अब हम क्या करते हैं, यहाँ पे ईमेल रिकॉर्ड डाल देते हैं। मैं अपना ईमेल आईडी डाल देता हूँ यहाँ पे, S F D C dev Madhukar at the rate Gmail dot com, ठीक है। ये मैं सेव कर दिया इसको। अब क्या करते हैं, यहाँ पे हम एक और स्क्रीन Flow बनाएंगे, ठीक है। सॉरी स्क्रीन नहीं, अब बनाएंगे हम ऑटो लॉन्च, ठीक है। ऑटो लॉन्च Flow कैसे बनाओगे, यहाँ पे आना है आपको, ऑटो लॉन्च पे क्लिक करना है, then create.
मैं यहाँ पे एक डायरेक्टली सिर्फ ईमेल अलर्ट लिखता हूँ, सेंड ईमेल भेजूंगा यहाँ पे, ठीक है। अब आपको जो यहाँ पे देना है, देखिए सब कुछ इसी में देना है, अलग से कुछ नहीं क्रिएट करना है, ठीक है। तो आपको यहाँ से डायरेक्टली क्रिएट कर सकते हो। तो हमें इसको ईमेल नोटिफिकेशन सेंड करने से पहले हमें क्या करना है, उस एम्प्लॉय का जो एम्प्लॉय है उसका ईमेल आईडी चाहिए। तो यहाँ पे मैं करता हूँ गेट रिकॉर्ड, ठीक है, गेट रिकॉर्ड यहाँ पे मैं आ, करता हूँ फिर गेट एम्प्लॉय डेटा, ठीक है। अब यहाँ पे मैं ऑब्जेक्ट का नाम सेलेक्ट कर देता हूँ एम्प्लॉय, ठीक है। अब इसमें कौन सा एम्प्लॉय आना चाहिए, इसमें मैं आईडी डाल देता हूँ, ठीक है, आईडी इक्वल टू यहाँ पे एक वेरिएबल बना लेता हूँ मैं, ठीक है। वेरिएबल का नाम देता हूँ मैं एम्प्लॉय आईडी करके, ठीक है। देन यहाँ पे इसको कर दिया टेक्स्ट, और then input output done, okay. अब यहाँ पे जो एम्प्लॉय का आईडी मैं सेंड करूंगा वहां से उसी एम्प्लॉय का आईडी यहाँ पे आएगा, सिर्फ फर्स्ट रिकॉर्ड आएगा। अब हम करेंगे यहाँ पे ईमेल सेंड, तो यहाँ पे डालते हैं हम ईमेल सेंड, यहाँ पे मैं डाल दिया send transaction email, okay, transaction email, ठीक है। अब यहाँ पे बॉडी में क्या लिखना है आपको, तो यहाँ पे आप डाल सकते हो कुछ भी, थैंक्स फॉर समथिंग, कुछ भी डाल सकते हो, deposit, thanks for deposit the amount in your bank, happy to help you, ठीक है। कुछ भी आप मैसेज दे सकते हो अपने मन से, ओके। देन यहाँ पे आता है आपका अगला ऑप्शन है रिसिपिएंट डिटेल्स लिस्ट। इसमें आपको क्या ऐड करना है, ईमेल आईडी। तो ईमेल आईडी कहाँ सेट करोगे, जो आपका एम्प्लॉय डेटा गेट कर रहे हो वहां से। यहाँ पे क्या नाम है उसका, ईमेल फील्ड, ठीक है। देन उसके बाद यहाँ पे सब्जेक्ट, सब्जेक्ट में क्या देना है, यहाँ पे दे दो ट्रांजेक्शन ईमेल नोटिफिकेशन, ठीक है। बाकी और कुछ ऐसा इंपॉर्टेंट नहीं है, इतना बहुत है, ठीक है। हम इसको सेव कर देते हैं, then save send transaction email notification, ठीक है। अब जब ये हमारा कब करेंगे हम भेजेंगे इसको, अब यहाँ पे हमारा जो ये फिल कर देगा, फिल करने के बाद ही ईमेल नोटिफिकेशन जाना चाहिए। तो यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे बैक एंड वाला स्टेप यूज करता हूँ, क्योंकि यहाँ पे यूजर नहीं ऑटोमेटिक ईमेल जाएगा। तो यहाँ पे मैं लेता हूँ सेंड ईमेल टू कस्टमर, ठीक है। अब यहाँ पे क्या करना है आप, कंडीशन क्या है, when the stage start the step start, ठीक है। तो हमें स्टेप स्टार्ट करना है। अब देखिए यहाँ पे क्या आ रहा है, एक्शन, यहाँ पे एक्शन क्या आ रहा है आपका कि कौन सा है आपको यहाँ पे, यहाँ पे अभी क्या देखिए वो Flow आ रहा है, नहीं आ रहा। आप क्या करो, इसको रिफ्रेश करना पड़ेगा, ठीक है। इसको रिफ्रेश कर दो, ठीक है, रिफ्रेश कर दिया आपने। अब उस पे आपका वो Flow आएगा, ओके। तो यहाँ पे अब आपका Flow यहाँ पे आएगा send transaction, sorry send email to customer, ठीक है। देन यहाँ पे ये स्टार्ट। अब यहाँ पे देखिए आपका फॉलो का नाम क्या था, सेंड ट्रांजेक्शन ईमेल नोटिफिकेशन, देखिए ऑटोमेटिक आने लगा। यहाँ पे सेव कर दो। अब देखिए यहाँ पे ईमेल आईडी भी, सॉरी ईमेल आईडी जो उसका वो था वो वहाँ पे हम यूज कर रहे हैं, ठीक है। अब यहाँ पे क्या करना है, यहाँ पे आपको किसकी आईडी भेजनी है आपको, जो आपकी एम्प्लॉय की आईडी। तो यहाँ पे बैंक रिकॉर्ड की आ रहा है, बैंक रिकॉर्ड डॉट किसका है, एम्प्लॉय। तो यहाँ पे देखिए एम्प्लॉय की आईडी सेंड कर दो, ठीक है। अब क्या सेंड, यहाँ पे जो कंडीशन क्या था, when the stage is start when नहीं, ये आपका स्टार्ट तब होगा जब यहाँ पे when another step specify requirement meet this one, यहाँ पे हम कंडीशन ऐड करेंगे, ठीक है। ये जो हमारा बैंक स्टेप्स है, ठीक है, बैंक अकाउंट ओपनिंग में, इसमें जो मेरा स्टेटस ये नहीं, इसका नहीं, इसमें जो हमारा कौन सा वाला है, transaction fill up, transaction fill up देखिए ना ये वाला है, ट्रांजेक्शन फिलअप का अगर स्टेटस मेरा क्या हो जाए, कंप्लीटेड, अगर ये ट्रांजेक्शन फिलअप कंप्लीट हो तभी ईमेल नोटिफिकेशन जाना चाहिए, अदरवाइज नहीं जाना चाहिए, ठीक है। तो और यहाँ पे आप जैसे स्टेटस जैसा क्या क्या आता है स्टेटस, वो भी मैं अभी बताता हूँ आपको इसके बाद, ठीक है। तो हम क्या करते हैं, इसको अब सेव करते हैं और चेक करते हैं क्या हमारे पास ईमेल नोटिफिकेशन भी आ रहा है और उस यूजर को गाइडेंस भी जा रहा है, ठीक है। तो ये मेरा दो स्टेप हमने कर लिया, ठीक है। अब इसको एक्टिवेट भी कर लिया। अब चलते हैं हम अपने इस पे रिकॉर्ड पे, ठीक है। हमने यहाँ पे ईमेल आईडी ऐड कर दिया। अब एक बैंक अकाउंट रिकॉर्ड बनाते हैं यहाँ पे, ठीक है। बैंक रिकॉर्ड का नाम दे दिया यहाँ पे हमने S B I. Then employ, हम सेम ही एम्प्लॉय यूज कर लेते हैं राम को, और देन यहाँ पे सेव कर दिया। तो क्या आपके पास कोई आ रहा है यहाँ पे वर्क गाइड? नहीं आ रहा है, क्योंकि आपके लोग आपको असाइन नहीं हुआ है। चलते हैं उस यूजर से लॉगिन करते हैं, ठीक है। अब इस यूजर से लॉगिन करते हैं और चेक करते हैं कि क्या इस पे आ रहा है, जैसे हमने पिछली बार किया था सेम लॉगिन। लॉगिन करने के बाद अब हम चेक करते हैं आप, ठीक है। रिकॉर्ड ओपन करते हैं। तो मैं बैंक रिकॉर्ड कौन सा था, एक्सिस नहीं, कौन सा था, एस बी आई वाली। तो आते हैं इस पे एस बी आई। तो एस बी आई देखिए मेरा ये आ रहा है फिल करने के लिए। देखिए अभी हमारे पास कोई ईमेल नोटिफिकेशन नहीं आया है, ठीक है। तो ईमेल नोटिफिकेशन भी आएगा। तो ईमेल नोटिफिकेशन कैसे आएगा हम वो भी देखेंगे अभी, ओके ओके। तो हम चलिए यहाँ पे अमाउंट फिल करते हैं, ओके। देन ट्रांजेक्शन डेट डाल देते हैं 24, देन यहाँ पे नेक्स्ट। तो देखिए यहाँ पे you have no assigned work item for this record, ठीक है। तो ये मेरा वर्क हो गया और ये मेरा वर्क कंप्लीट भी हो गया। अब चढ़ते हैं अपने ईमेल आईडी पे। तो देखिए यहाँ पे मेरा ईमेल आईडी आया, ईमेल आया कौन सा, जो हमने वहाँ ट्रांजेक्शन ईमेल नोटिफिकेशन ये हमने दिया था, किसका, वो जो हमने ईमेल बनाया था ये वाला ईमेल, ठीक है। इसमें हमने क्या दिया था सब्जेक्ट का नाम, वो देखिए सब्जेक्ट है यहाँ पे, हाँ यहाँ पे क्योंकि हमने दूसरे यूजर्स लॉगिन किया ना इसलिए, ठीक है। तो यहाँ पे अब हमारा जो ट्रांजेक्शन है यहाँ पे आ गया ट्रांजेक्शन ईमेल नोटिफिकेशन, ये मेरा उसका हो गया। और यहाँ पे जो हमने बॉडी में मैसेज दिया था वो thanks for deposit the amount in your bank, happy to help you, ठीक है। तो ऐसे आप बैंक एंड के लिए आप करना है, बैंक एंड के लिए कर सकते हो, जो भी आपको यहाँ पे करना है वो सारे फंक्शनलिटी यहाँ पे कर सकते हो, ठीक है। अब जो रिकॉर्ड देखना है कि इसके स्टेटस क्या है, सारी चीजें यहाँ पे हम चलते हैं ऑर्केस्ट्रेशन।
वर्क आइटम, तो यहाँ पे देखोगे तो जो भी वर्क रिकॉर्ड बनते हैं इसमें देखिए S B I Axis view की जगह पे आप ऑल वर्क आइटम करोगे तो यहाँ पे ऑल वर्क आइटम दिखेगा कि क्या क्या था। तो देखिए यहाँ पे एक्सिस का हुआ था, ये देखिए स्टेटस कंप्लीट कर लिया, किसको असाइन हुआ था, जैसे SFDC Madhukar को। यहाँ पे सेम एस बी आई का ट्रांजेक्शन फिलअप स्टेज था, किस कंप्लीट हुआ, कंप्लीटेड, किसको असाइन था, SFDC Madhukar. अब जो रन की उसकी फंक्शनलिटी देखना है तो वो भी देख सकते हैं हम यहाँ पे ऑर्केस्ट्रेशन रन, ऑर्केस्ट्रेशन रन का देखोगे यहाँ पे भी आपको सारी चीजें उसमें दिखाई देगा। तो यहाँ पे जो भी रन होता है उसका स्टेटस कंप्लीटेड, ठीक है। तो ये था आपका ORCHESTRATION TRIGGER FLOW, ठीक है। अगर आपको इसमें कुछ भी समझ में ना आया हो, आप इसको प्रैक्टिस करोगे तो समझ में आएगा क्यों क्रिएट किया है, कैसे यूजर गाइडेंस देते हैं, ये सारी चीज़। ओके, तो कोई भी क्वेश्चन हो, कोई भी डाउट हो, आप मुझे बिना हेजिटेट हुए पिंग कर सकते हो और वीडियो में कमेंट भी कर सकते हो। तो हम इसको एज सुन एज पॉसिबल जितना होगा हम आपको उसको कनेक्टेड करके आपकी इशू को सॉल्व कर सकते हैं। ओके, आई होप आपको हमारी वीडियो पसंद आ रहे होंगे। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आए, आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो, लाइक कर सकते हो, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर सकते हो। मिलते हैं नए वीडियो में नए कंटेंट के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।